हेलो दोस्तों, RRB ntpc maths target हमेशा की तरह 30 में से 30, एक बहुत शानदार चैप्टर compound interest. अगर मैं देखूं अपने अनुभव से तो एग्जाम्स में, ज्यादातर एग्जाम्स में, आपके railway के नहीं, ज्यादातर एग्जाम्स में इस चैप्टर से काफी ज्यादा प्रश्न आते हैं और प्रश्नों का जो स्तर है, जो लेवल है, वो भी बहुत अच्छा होता है। देखिए, मैं आपसे बात करूंगा, आज का सेशन इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि मैं आपको 5 कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा आज compound interest के बारे में, और मेरा ऐसा मानना है कि आपके 90% प्रश्न, मोर देन 90% क्वेश्चंस इन्हीं पांचों कॉन्सेप्ट्स में कहीं ना कहीं आते हैं। और मजे की बात यह कि इन पांचों कॉन्सेप्ट्स में कहीं पर भी फॉर्मूले का इस्तेमाल नहीं है। हम बिल्कुल सरल तरीके से, जैसा हमने हमेशा किया, हम रटने का प्रयास कभी नहीं करते, तो अपन थोड़ा सा डेराइव करेंगे मैं कौन सी 5 बातें बताने की कोशिश कर रहा हूं। और साथ ही साथ आज छोटी दीपावली है और इस बार कुछ ऐसा संयोग बन रहा है कि बहुत सारे लोग आज छोटी दिवाली के साथ साथ धनतेरस को भी मान रहे हैं, है कि नहीं? डबल धनतेरस है। तो आप सभी लोगों को धनतेरस और छोटी दीपावली की असीम शुभकामनाएं। खूब तैयारी कीजिए, खूब तरक्की कीजिए, ताकि बिल्कुल मजा आ जाए और हमारा जीवन सफल होना चाहिए। जरा ध्यान दीजिएगा, compound interest, एक और छोटी सी बात, मैंने आपको सिंपल interest के 3 सेशंस लिए हैं पहले, ताकि इसको थोड़ा सा मैंने अलग किया। याद रखिएगा, compound interest में बहुत प्रश्न है। हम बात करेंगे compound interest के सारे एलिमेंट्स को निकालना, प्रिंसिपल हो, चाहे अमाउंट हो, चाहे रेट ऑफ interest हो, चाहे टाइम हो, चाहे रेशियो हो। हम बात करेंगे इनके बीच में अलग-अलग टाइमिंग में interest निकालना। जैसे मैं कहूं 3 साल और 3 महीना compound interest, क्योंकि सिंपल में तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता। मैं आपसे बात करूंगा ऐसा जब आपका जो interest है वो हाफ ईयरली लगे, क्वार्टरली लगे, मंथली लगे, या हर 2 साल या 5 साल में लगे। और बहुत तरह के प्रश्न हैं, हम सारी बात करेंगे। आप सेशन को लास्ट तक देखिए। त्योहार का टाइम है, मैं जानता हूं, लेकिन देखो मैं भी तो आपके लिए क्लास लेकर आ रहा हूं ना, क्योंकि मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि अपन डेली क्लास करेंगे, तो मैं तो अपने कमिटमेंट का पक्का हूं। तो आप भी कम से कम अपने लिए ये तो जरूर कीजिए। ये आज की क्लास तो वैसे भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और मैंने रखी भी इसलिए जानबूझकर, ताकि मैं भी तो बच्चों का सीरियसनेस देखूं कि आप में इतना सीरियसनेस है कि नहीं, कि आप 24 घंटे में से 1 घंटा निकाल करके अपनी पढ़ाई को देते हैं या नहीं देते। चलिए शुरू करते हैं काम को। देखो, ये जो मैं आपको पांचों कॉन्सेप्ट सिखाने की बात कर रहा हूं, ये पांचों कॉन्सेप्ट्स के लिए हम क्या करते हैं, हम एक आसान सा एग्जाम्पल उठाते हैं, बहुत आसान सा। उस एग्जाम्पल से कुछ रिजल्ट्स निकालते हैं, उन रिजल्ट्स के साथ साथ मैं आपको पांचों कॉन्सेप्ट्स डिस्कस करता हूं ताकि वो चीज समझ में भी आएगी। जरा देखिए, एक बहुत आसान सा एग्जाम्पल, बहुत इजी डेटा उठाते हैं। जैसे मान लीजिएगा कि मूलधन, मूलधन जो है, अब ये देखो मैं आपको मूलधन में क्या लिखूंगा, पी लिखूंगा, यानी कि प्रिंसिपल, क्योंकि सिंपल interest के मैं ऑलरेडी तीन सेशन करा चुका हूं और मैं आपको हमेशा कहता हूं कि हमेशा आपको कंटिन्यूटी में देखना ही फायदा देगा। ये मूलधन दस हजार रुपया है और जो टाइम है, टाइम वो अपन मान लेते हैं चार सालों का है, फोर इयर्स का टाइम है, और ब्याज की दर जो है दस प्रतिशत है। आसान सा ले रहा हूं, बिल्कुल एक आसान डेटा ताकि जिस पर कैलकुलेशन आसान हो। जैसा मेरा हमेशा मानना है कि जो कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी है उसका जो सीखना है वो आसान आंकड़ों के साथ होना चाहिए, और जो लर्निंग है ना, डेप्थ में पहुंचना, वो टफ से टफ डेटा के साथ होनी चाहिए। तो स्टार्ट अपन करते हैं हमेशा आसान से और अंत करते हैं हमेशा टफ से। ग्रेजुअली सीखेंगे, मजा आ जाएगा। आज के सेशन के लिए मैं आपको स्पेशली रिक्वेस्ट करूंगा, इसका एक मिनट भी मिस मत कीजिएगा, ये मेरा वादा है। आपको कंपाउंड में कभी समस्या नहीं आएगी। क्या एक सेशन में कंपाउंड पूरा हो जाएगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। कंपाउंड कराने में कम से कम तीन चार पांच सेशन तो लगने वाले हैं, लेकिन वो सारे सेशंस की जो बेस बनने वाला है वो आज का सेशन है, क्योंकि आज के सेशन से चुरा करके हम हर सेशन में कोई ना कोई कॉन्सेप्ट लगा देंगे और आंसर आ जाएगा, क्योंकि क्वेश्चंस की वैरायटीज बहुत ज्यादा है। जरा देखिएगा, मैंने कहा मूलधन आपका दस हजार है, टाइम चार साल का है, रेट ऑफ interest टेन परसेंट है, और मैं आपसे बात करना चाहता हूं सिंपल interest के बारे में, और मैं आपसे बात करना चाहता हूं compound interest के बारे में। अब सब बच्चे बोर्ड पर ध्यान दीजिएगा, सभी लोग ध्यान दीजिएगा। देखो, अगर मैं आपसे बात करूं कि ये दस हजार रुपया है, मान लीजिए, ठीक बात है, एक तरफ हम बात कर लेते हैं सिंपल interest की कि सिंपल interest कितना मिल रहा है, एक तरफ हम बात कर लेते हैं compound interest की, यानी compound interest कितना मिल रहा है। एक तरफ मैं बात करना चाहूंगा आपसे अमाउंट के बारे में, ये अमाउंट क्या होता है? देखो, ये सब चीजें मैं आपको पिछले सेशंस में सिंपल वाले में तीनों बता चुका कि अमाउंट का मतलब है मिश्रधन, यानी कि मूलधन में अगर मैं ब्याज जोड़ दूं तो जो आता है वो मिश्रधन आता है। ये चैप्टर जितना टफ लगता है, आप देख लीजिएगा, ये टफ नहीं उतना ही आसान साबित हो जाएगा। मेन बात यह है कि आपको बारीकियां पता है या नहीं, और आप लगातार देखिए, एक एक क्वेश्चन को प्रैक्टिस कीजिए, और आपको अनुभव है पुराने, कितना सारा हम syllabus ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं।
और हजारों बच्चों के कमेंट्स मुझे मिलते हैं कि उनको मजा आ रहा है, Maths में जिनको डर लगता था उनका कंफर्ट बहुत बढ़ गया है। तो ये तो बहुत बड़ा चैप्टर है, इंपॉर्टेंट है, तो एक एक मिनट ध्यान देने की जरूरत है। ध्यान दीजिएगा, मैंने कितने कॉन्सेप्ट बताए आपको? पांच, और वो पांचों कॉन्सेप्ट मैं आपको आज ही डिस्कस करूंगा, ऑल फाइव। जरा ध्यान दीजिएगा। आपने कहा कि ये जो मूलधन है वो कितना है? दस हजार। एक बार आपको ये कॉन्सेप्ट सीखने के लिए थोड़ा स्लो चलना पड़ेगा मेरे साथ साथ, और आप और मैं साथ साथ चलेंगे। कैसे चलेंगे? विजुअलाइज करते हुए। विजुअलाइज का मतलब क्या होता है? कल्पना करना। कैसे? जैसे देखो, मेरी एक बात मानिएगा, थोड़ी देर के लिए, थोड़ी देर के लिए सारे काम छोड़ करके मेरे साथ चलो और ऐसे मान लो कि दस हजार रुपए आपकी पॉकेट में है और मेरी पॉकेट में भी है, है ना? तो मैंने भी मान लिया कि मेरे पास दस हजार है, आपने भी मान लिया दस हजार है। इन दस हजार रुपए के साथ हम चार साल की यात्रा करके आएंगे, सिंपल के साथ भी और कंपाउंड के साथ भी, और बहुत ही प्यारे प्यारे बेहतरीन कॉन्सेप्ट्स उसमें निकालकर मैं दूंगा। शायद, शायद मैं इसलिए लगा रहा हूं क्योंकि गारंटी मैं कैसे दे सकता हूं, कुछ बातें आपको ऐसी पता लगेंगी जो शायद आपको किसी को कभी पता ही ना हो, क्योंकि वो आता है एक्सपीरियंस से, एनालिसिस करने से। आपको क्या लगता है मैं केवल टीचिंग का काम करता हूं? टीचिंग के साथ साथ मैं एक स्टूडेंट भी तो हूं। मैं हमेशा अनवरत ऑलवेज अपने आप को अपडेट करता रहता हूं, जिंदगी में मरते दम तक करता रहूंगा। और अगर मैं कहूं कि अपडेशन के लिए कुछ बचा ही नहीं है तो यह झूठ है, क्योंकि अपडेशन तो हमेशा ही चलता रहता है। जरा ध्यान दीजिएगा सारे बच्चे, आपने क्या माना कि दस हजार रुपए आपकी पॉकेट में है, मेरे पास भी है। चलो ये साल लिख देता हूं मैं आपको यहां पर, है ना, ये पहला साल है, ये दूसरा साल है, एक टेबल से बनाते ना, मजा आएगा अपन को अच्छे से सीखने में। ये तीसरा साल है और ये चौथा साल है, ठीक है, ये चार साल है। आपने दस हजार रुपए लेकर गए किसी बैंक के अंदर और कहा आपने कि मुझे इसकी एफडी करवानी है। एफडी करानी है यानी कि फिक्स्ड डिपॉजिट। जैसी हम पहले ही बातचीत कर चुके कि ये जो ब्याज की दर है ये सामान्यतः वार्षिक होती है, लेकिन ये हाफ ईयरली भी हो सकती है, क्वार्टरली भी हो सकती है। ये सारा मेरा काम है, मैं सब सिखाऊंगा आपको, बट एकदम से थोड़ी सारा काम हो सकता है। पहले अपन बेसिक तो तैयार कर लें। अब देखो, आपने कहा साहब ब्याज की दर क्या है? दस परसेंट। तो दस परसेंट ब्याज की दर आपको याद हो तो मैंने पिछले तीन सेशंस में जो सिंपल कराया उसमें कहा था कि मेरी चाबी क्या बनी रहेगी? ब्याज की दर। तो ब्याज की दर क्या है? सौ रुपए पर जितना हमें ब्याज मिल जाए, सौ रुपए क्यों बोलते हैं? क्योंकि सौ रुपए पर जितने रुपए मिल जाता है वही ब्याज की दर होती है। तो दस परसेंट दस हजार का, तो दस हजार का दस परसेंट एक जीरो उठाऊं तो एक हजार रुपया मुझे क्या मिलने वाले बताइए? Simple interest. पहले साल का सिंपल interest क्या मिलेगा? एक हजार। दूसरे साल का सिंपल interest क्या मिलेगा? एक हजार। तीसरे साल का भी एक हजार और चौथे साल का भी एक हजार। अगर हमने यह पैसा निवेश किया अगर हमने ये पैसा निवेश किया किस पर? सिंपल interest पर, तो इसका मतलब क्या है? हर साल जो ब्याज मिलेगा वह मूलधन में जुड़ने वाला नहीं है। तो क्या होगा जब जुड़ने वाला नहीं है? तो हर साल जो लगने वाला ब्याज है उसका आधार वही बना रहेगा जो था। इसका क्या अर्थ हुआ कि अगर आधार ही नहीं बदला, बेस क्या है, प्रिंसिपल नहीं बदला और ब्याज की दर वही है, तो हर साल वही एक हजार मिलता रहेगा। कंपाउंड पे आइएगा, एक मिनट मेरे एक लाइन ध्यान से सुनना, पूरे अटेंशन से सुनना। देखो, निवेश हमेशा वर्ष के आरंभ में किया जाता है, निवेश हमेशा वर्ष के आरंभ में किया जाता है, लेकिन जो अमाउंट मुझे मिलता है वापस ब्याज सहित वो हमेशा वर्ष के अंत में मिलता है। और जहां तक बातचीत कंपाउंड की होती है और कुछ वर्षों का काम होता है, तो एक ऐसा मोमेंट आता है, एक ऐसा क्षण आता है जब किसी साल का अंत होता है और उसी क्षण किसी नए साल का प्रारंभ भी होता है। जैसे अगर मैं चार साल की बात करूं तो एक साल बाद जो मुझे मिलेगा वो एक साल तो बाद है, और वो राशि क्या है? वो राशि वह है जो मुझे एक साल बाद मिली, लेकिन वही राशि वो है जो दूसरे साल का प्रारंभ है, जो दूसरे साल के अंत की राशि है, क्योंकि कंपाउंड में चल रहा है, पैसा मैं कुछ विड्रॉ कर नहीं रहा, तो जो दूसरे साल का अंत है वही तीसरे साल का प्रारंभ है। मेरी शर्त क्या थी? आप सारे लोग छोड़ के एक सेकंड के लिए भी दिमाग को नहीं जाएंगे और अपने आप को विजुअलाइज करेंगे। कर लिया साहब? दस हजार आपके पास, सिंपल को छोड़ दो, कंपाउंड की बात करते हैं। आपने बैंक में एफडी कराई सिर्फ एक साल की, कितने साल की? एक साल की। चार साल छोड़ो एक बार, एक साल बाद आप और मैं, क्योंकि मैं भी तो इन्वेस्टर हूं, मैं भी तो अपने आप को अज्यूम करके बैठा हूं, तो एक साल बाद क्या हुआ, मैं पहुंच गया, मैं पहुंच गया बैंक में कि लाओ मेरा पैसा। तो एक साल बाद जो मुझे ब्याज मिलेगा वो कितना मिलेगा? एक हजार ही मिलेगा, क्योंकि पहले साल में मेरे पास पुराना कोई ब्याज है ही नहीं, तो मेरे को पहले साल का साधारण ब्याज और compound interest दोनों बराबर होते हैं, बशर्ते, बशर्ते क्या, ब्याज ईयरली कैलकुलेट हो रहा हो। कल को हाफ ईयरली कैलकुलेट होगा ना तो गड़बड़ हो जाएगी, तो हाफ ईयरली कैलकुलेट होगा तो क्या होगा, तो जो पहला छह छह महीना था उसमें सामान मिलेगा, और क्वार्टरली अगर लग रहा होगा तो, तो पहला क्वार्टर पहला क्वार्टर सिंपल कंपाउंड बराबर आएगा। क्या अर्थ है इसका? इसका अर्थ यह है कि दिमाग से यह निकाल दीजिएगा कि पहले साल का सिंपल और कंपाउंड क्या होता है, बराबर होता है, बल्कि यह है कि पहली बार जो मिलता है वो सिंपल और कंपाउंड बराबर होता है, क्योंकि पहली बार जब ब्याज मिलेगा और मैं उसे मूलधन में जोड़ूंगा तभी तो ब्याज पर ब्याज मिलेगा। चलो, एक साल बाद अमाउंट कितना हो गया, ग्यारह हजार। और ये जो मैं अमाउंट लिख रहा हूं ये किस केस में लिख रहा हूं बताइए, ये, ये किस केस में लिख रहा हूं? कंपाउंड वाले केस में। कौन से वाले केस में? कंपाउंड, क्योंकि सिंपल वाले केस में तो एक साल बाद ग्यारह, फिर बारह, फिर तेरह, फिर चौदह, ये तो सिंपल है। कंपाउंड की केस की बात कर रहा हूं। देखो लिमिटेशन है जगह की, तो अपन बहुत सारी बातें बोलकर बात करेंगे। अब देखो जैसे ही आपने पैसे लिए, विजुअलाइज करना पड़ेगा आपको पांच मिनट के लिए, जैसे आपने पैसे लिए अपने हाथ में, आपके मन में बात आई, मैं क्या करूंगा इस पैसे का, मैं क्या करूंगा इस पैसे का, चल एक बार एक साल के लिए फिर लगा देता हूं। आपने बैंक में फिर जमा करा दिए, ये ग्यारह हजार कब मिले? एक साल के अंत में। और आपने दोबारा कब जमा कराए? दूसरे साल के स्टार्ट में, क्योंकि वही एक साल का अंत है और वही दूसरे साल का स्टार्ट है। अब दूसरे साल के स्टार्ट में आपने कितना रुपया जमा कराया? मैं इतनी बारीकी से क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि मैं इसके पीछे पांच कॉन्सेप्ट्स जब लेकर आऊंगा ना, तो आपको एक एक चीज क्लियरिटी से दिखनी चाहिए, तभी जल्दी समझ में आएगा। तो अब आपने क्या किया, ग्यारह हजार का निवेश किया एक साल के लिए। अब भूल जाइए, क्या भूल जाइए, दस हजार नाम की चीज ही नहीं है, क्योंकि ग्यारह हजार आपको मिल चुका था, आपने पॉकेट में रख भी लिया था, आपने दोबारा जाकर जमा कराए अब भी दो मिनट के अंदर। तो अब आपका जो मूलधन है वो क्या है, ग्यारह हजार है। तो जब मूलधन ग्यारह हजार है तो अगले साल जो ब्याज मिलेगा, आप तो विजुअलाइज करो, ग्यारह सौ मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए। तो अगले साल का जो ब्याज मिलेगा वो क्या मिलेगा बताइए, ग्यारह सौ रुपए। क्या मिलेगा? ग्यारह सौ। कौन से साल का ब्याज है ये? दूसरे साल का। देखो एक दो तीन चार लिखा हुआ, तो दूसरे साल में कितना ब्याज मिला? ग्यारह सौ। दूसरे साल के प्रारंभ में, दूसरे साल के प्रारंभ में मैं कुछ रिजल्ट्स दूंगा आपको पांच मिनट बाद, वो रिजल्ट्स आपको लगेगा रट लिए सर ये तो हमने, अगर आप नहीं चाहते तो इसको समझ लो, तो फिर रटना कभी नहीं होगा, आपको खुद समझ में आएगा रिजल्ट कैसे निकल कर और क्यों निकल कर आए। कई बार क्या होता है कि किसी ने कहा कि कंपाउंड में, सिंपल में तो सब कर लेते हैं, कंपाउंड में पांच साल के बाद में धन हो गया इतना, प्रिंसिपल का पता नहीं, और वो जो धन था कंपाउंड में नौ साल के बाद हो गया इतना, अब पांच साल के बाद इतना हो गया और नौ साल के बाद इतना हो गया, ब्याज की दर बताओ। क्या अपन पांच से दस सेकंड में निकाल सकते हैं? हां, ये मैं अभी बताऊंगा आपको, कॉन्सेप्ट को क्लियर करूंगा। ऐसा नहीं है कि पांच और दस साल का गैप हो तो नहीं निकाल सकते, सब हो सकता है। ये चैप्टर बहुत ही बढ़िया चैप्टर है, ध्यान दीजिएगा। अब मुझे बताओ, जब एक दो साल का अंत आएगा तो कितने पैसे मिलेंगे? पैसे मिलेंगे बारह हजार एक सौ। पैसे क्या मिलेंगे? बारह हजार एक सौ, क्योंकि आपने तो ग्यारह हजार जमा किए थे ना, मैंने कहा था ना कहानी की तरह चलो, ग्यारह हजार जमा किए थे, ब्याज की दर वही, तो अब आपको मिलेंगे ग्यारह सौ रुपए ब्याज। अब आप मुझे बताइए, दूसरे साल का अंत आ गया, आपने कहा मेरे को दे दे पैसे, तो आप उसने कहा कितने पैसे जमा कराए थे? ग्यारह हजार, दस हजार तो भूल जाओ ना, वो तो फॉर्म ही फाड़ के फेंक दिया, नया फॉर्म भरा था ग्यारह हजार का, तो अब पैसा है बारह हजार एक सौ, आपने ले लिया, काउंट किया, जेब में रख लिया। मैं बार बार क्यों बोल रहा हूं इस बात को, ताकि आपको दिमाग में रहे कि पुरानी बातें भूल जाओ, नया बारह हजार एक सौ। अब आपने के मन में ख्याल आया कि क्या मैं इसको दोबारा जमा करा दूं, पैसे की जरूरत तो है नहीं, खर्च हो जाएंगे बेकार में, तो आपने बारह हजार एक सौ जमा करा दिए। कौन सा समय ये? ये समय है दूसरे साल का अंत, और यही वो समय है जब तीसरे साल का स्टार्ट है। तो दूसरे साल के अंत में बारह हजार एक सौ है।
दूसरे साल के अंत में, तो दूसरे साल का अंत और तीसरे साल का स्टार्ट, तो आपका इन्वेस्टमेंट कितना इस बार? 12,100। जानबूझ के 10% रखा है मैंने ताकि क्लियरिटी हो। अब जब एक साल गुजर जाएगा, यानी कि तीसरा साल गुजर जाएगा, तो कितना ब्याज मिलेगा? 12,100 पे मिलेगा 1210 रुपए। मिलेगा कि नहीं मिलेगा बताइए। अब आप ऐसे एक साल और की कहानी है, बस ध्यान दीजिएगा। यह ब्याज कब मिला? तीसरे साल में। आपने कितना जमा कराया था? 12,100। आपको कितना मिला? 1210 ब्याज, तो जोड़ो 13,310 हो गया। ये 13,310 रुपया क्या है? ये अमाउंट मिश्रधन। ये कब? पहले साल के अंत में, ये दूसरे साल के अंत में, ये तीसरे साल के अंत में। तीसरे साल का अंत हो गया, आप पहुंच गए, ला मेरे पैसे। कितने जमा कराए थे? 12,100। तो 12,100 पर 1210 ब्याज हो गया 10%, 13,310। क्योंकि हर बार जो मिश जो आपका मूलधन है वो चेंज होता चला जा रहा है। क्यों चेंज होता चला जा रहा है? क्योंकि जो आप ब्याज कमा रहे हो वो अपनी पॉकेट में नहीं रख रहे, बल्कि वो भी आप क्या करते हो, उसी अपने मूलधन में ऐड कर देते हो। एक आखिरी साल और विजुअलाइज करना, बस फिर रिजल्ट्स पे आता हूं। अब तीसरे साल का अंत हो गया, आपने पैसे ले लिए, काउंट कर लिए, अंतिम बार काउंट किया, भाई देखो बार बार नहीं कराऊंगा मैं। 13,310, ये क्या है? तीसरे साल का अंत, और यही क्या है? यही है चौथे साल का स्टार्ट। आपके मन में आखिरी बार यह सवाल आया कि मेरी जरूरत तो एक साल बाद की है, तो एक साल बाद की तो मैं एक साल क्या करूंगा इस पैसे का, चल दोबारा निवेश करता हूं। इस बार निवेश कितना करो? 10,000 नहीं तो 10,000 तो आपने स्टार्टिंग में किए थे, 11,000 नहीं तो वो तो आपने एक साल बाद किए थे, यानी दूसरे साल के स्टार्ट में। फिर 12,100 नहीं तो बल्कि 13,310। ये 13,310 कब मिले? तीसरे साल के अंत में। और जो तीसरे साल का अंत है वही चौथे साल का प्रारंभ भी है। और चौथे साल का प्रारंभ कितना है? 13,310 का 10% यानी कितना? 1331 रुपए। और 1331 रुपए आपको ब्याज कब मिला? चौथे साल में। तो आप जोड़ेंगे इसको तो 14,641 रुपए आएगा। ये क्या है? 14,641 कौन सा पैसा है? 13,310 में मैंने 1331 जोड़ा तो मुझे मिला 14,641। अब मैं पैसे लेकर आऊंगा बैंक से, तो अब मुझे क्या मिलने वाला है चौथे साल के अंत में? क्योंकि मैंने जमा कराए थे 13,310, तो मुझे मिलेगा 1331 रुपए ब्याज और 14,641 रुपए मुझे मिलने वाला है। अब आप ध्यान दीजिएगा, यही सारा मामला अगर सिंपल interest पर होता, इसी से मैं पांचों कॉन्सेप्ट निकालने वाला हूं, पांचों इसी से टेबल जो मैंने बनाई है आसान से। आप देखिए, आप अगर सिंपल interest की बात करते तो चार साल बाद, अगर सिंपल interest की बात करते तो चार साल बाद आपको चौदह हजार मिलते, क्योंकि हर साल का ब्याज कितना है, हर साल का ब्याज कितना है?
एक एक हजार। लेकिन आपने जब कंपाउंड पर किया तो आपको चार साल बाद कितना मिला? चौदह हजार छह सौ इकतालीस, यानी छह सौ इकतालीस रुपए ज्यादा मिले। और जैसे ही और पीरियड बढ़ता चला जाएगा तो फिर इसमें जमीन आसमान का फर्क आ जाएगा। क्यों? आप देखो यहां पर ब्याज अभी भी हजार है, जबकि यहां पर तेरह सौ इकतीस पहुंच चुका। अब ब्याज आएगा चौदह सौ चौसठ पॉइंट एक, यानी लगभग इसके आधे के आसपास एक्स्ट्रा मिल रहा है। आगे और ज्यादा, चार साल तीन साल निकलेंगे ब्याज दुगना होने लग जाएगा। इधर हजार का हजार ही रहेगा, उधर दो हजार को क्रॉस कर जाएगा। इसीलिए हमेशा सिंपल और कंपाउंड को समझना चाहिए निवेश करते वक्त भी और लोन लेते वक्त भी कि ब्याज दर कम है कि ज्यादा है। इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि ब्याज दर सिंपल है या कंपाउंड है। जब हम बैंकों में एफडी कराते हैं तो वो क्वार्टरली कंपाउंड होता है, यानी कि त्रैमासिक रूप से। उसने कहा कि ब्याज दर आठ परसेंट है तो एक लाख पर आठ हजार ब्याज नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि हर तीन महीने में कंपाउंड होता है। तो आठ हजार से थोड़ा सा आपको क्या मिलेगा, ज्यादा मिलेगा। इसी तरह से जब हम लोन लेते हैं तो उसने कहा आठ परसेंट ब्याज दर है, बट आठ नहीं, थोड़ी सी क्या लगती है, ज्यादा लगती है, क्योंकि लोन पर बैंक वाले क्या करते हैं, कंपाउंडिंग करते हैं हर महीना। क्योंकि मैं तो खुद एक सरकारी बैंक में बरसों नौकरी करके आया हूं, ये सारा काम तो मैंने खुद ने किया है, लाइफ और प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है। इसलिए हमेशा देखिएगा क्या चीज कि जो रेट है वो सिंपल है कि कंपाउंड। चलिए मैं अब आपको जो पांच रिजल्ट्स दे रहा हूं तो पांचों की बात करते हैं। Result number one, result number one जो मेरा है, पांच रिजल्ट कह लीजिए आप, पांच नोट कह लीजिए आप, पांच कॉन्सेप्ट कह लीजिए। तो रिजल्ट्स की बात करूंगा, कौन सा नंबर का रिजल्ट? पहला, पहला रिजल्ट बहुत ही प्यारा रिजल्ट, सबसे अच्छा रिजल्ट, वो क्या, जरा ध्यान दीजिएगा सारे बच्चे। मैं ये कहना चाहता हूं इस पहले रिजल्ट में मैं करूंगा रेशो एनालिसिस और इससे मेरे बहुत ज्यादा सवालों के मुझे जवाब मिल जाएंगे। रेशो एनालिसिस ऑफ किसका बताइए? पी। पी लिखना बहुत चलेगा क्या? पी मतलब प्रिंसिपल, ए, ए मतलब क्या बताइए? अमाउंट, और सीआई, सीआई का मतलब क्या बताओ? Compound interest. तो मैं आपसे अभी प्रिंसिपल, अमाउंट और compound interest, इन तीनों के रेशो के बारे में एनालिसिस करता हूं और फिर आपको कुछ रिजल्ट्स देता हूं, और वो रिजल्ट्स आप दिमाग में रखिएगा, रटना नहीं, समझकर मेरे साथ चलिएगा। जरा पीछे देखिए, सबसे पहली बात करूं, मैंने क्या कहा आपको? प्रिंसिपल। प्रिंसिपल तो हमेशा फिक्स हो गया, क्योंकि प्रिंसिपल तो हर बार दस हजार ही था। एक साल में ग्यारह हजार मिला, फिर बारह, तेरह, चौदह सिंपल में, जबकि कंपाउंड में दस हजार ही था। ये दस हजार ही था, एक साल बाद वो कितना हो गया? अरे भाई पैसा थोड़ी चेंज हो गया, पैसा तो दस हजार ही जमा कराया। अगर एक साल के लिए करते तो क्या मिलता? ग्यारह हजार। दो साल के लिए करते तो क्या मिलता? बारह एक सौ। तीन साल का ये, चार साल का ये, प्रिंसिपल तो फिक्स हो गया। अब मैं बात कर रहा हूं आपसे केवल प्रिंसिपल नहीं, बल्कि प्रिंसिपल, अमाउंट और compound interest. तो देखिए सारे बच्चे समझेंगे। देखो सबसे पहली बात मैं बात करूंगा आपसे एक साल के बारे में। कितने साल के बारे में? एक साल के बारे में। कोशिश करते हैं इस स्पेस में सारा काम हो जाए, तो मैं थोड़ा कम लिखूंगा, आप भी बाद में एक बार तो पूरा सुन लो, फिर आप पॉज करके नोट करना जो मैं कह रहा हूं। एक साल में एक तो मैं क्या देखना चाह रहा हूं, प्रिंसिपल, यानी कि पी में मेरे को रिलेशन चाहिए। एक तरफ मुझे क्या चाहिए, अमाउंट में रिलेशन चाहिए, और एक तरफ मुझे चाहिए Compound Interest में चाहिए। तो पहले मैं बात करता हूं एक साल के बारे में। एक साल में जरा देखिएगा, कुछ इंटरेस्टिंग चीजें हैं, सब समझिएगा। जो लोग जानते हैं, जो लोग इस चीज को जानते हैं वो देखेगा, इसका नजरिया बदल जाएगा आपका, यानी कि करने का तरीका भी तो अलग हो सकता है, है ना। देखो ये दस हजार है। मैं कहता हूं कि हमारे घर में है ना, माताएं बहनें और सब लोग रोटी बनाती हैं, खाना बनाती हैं। क्या दो लोगों का खाना जो बनता है उसका टेस्ट कभी एक जैसा आ सकता है? दोनों ही अच्छे हैं, लेकिन फिर भी फर्क तो आता है। बताओ आता है कि नहीं आता? दो लोग चाय बनाते हैं, टेस्ट में फर्क आता है। तो आप ये समझ लीजिए कितना भी आपको आता हो, लेकिन मेरी ऐसा प्रयास है कि स्टूडेंट का फायदा होना चाहिए, और उसके लिए क्या है, मेरा काम यही है एनालिसिस करना, क्योंकि मेरा तो यही काम है, यही पैशन भी है, यही प्रोफेशन भी है, केवल और केवल टीचिंग। तो मैं सिर्फ जितना टाइम टीचिंग करता हूं उसके अलावा जो बाकी टाइम बचता है वो सब एनालिसिस में ही जाता है अनवरत। तो देखो प्रिंसिपल कितना था, एक साल की बात करूं दस हजार, अमाउंट कितना था ग्यारह हजार। मैं Compound Interest की बात कर रहा हूं और interest कितना हुआ एक हजार। आप जरा देखिए, अगर मैं इसको काटने की कोशिश करूं तो यह कितना रेशो में बन रहा है दस, ये रेशो में कितना बन रहा है ग्यारह, और ये रेशो में कितना बन रहा है एक। एक क्यों बन रहा है? अरे मैंने इसमें क्या किया, तीन जीरो तो हटाइए ना, रेशो में तो तीनों को काटना पड़ेगा ना। तो ध्यान दीजिएगा, ये रेशो आ गया मेरे पास, ये रेशो एनालिसिस बोला है मैंने ऊपर, रेशो एनालिसिस आया, किसका रेशो आया मेरे पास? रेशो आया प्रिंसिपल का, अमाउंट का और Compound Interest का। बच्चों ने कहा सर एक साल क्या कर रहे हो ये? अरे दो में जाऊंगा ना, तीन में जाऊंगा, चार में जाऊंगा, दस में जाऊंगा। कॉन्सेप्ट समझ लिया, काम हमेशा करेगा। फिर कंपैरिजन में तीन और सात में जाऊंगा, कुछ भी होगा। देखिए पांच में से पहला कॉन्सेप्ट, दूसरा दो साल। अगर मैं यही बात करूं दो साल के बारे में, दो साल के बारे में बात करूं तो ध्यान दीजिएगा, क्या प्रिंसिपल टेन थाउजेंड था? हां, प्रिंसिपल तो टेन थाउजेंड ही था, बिल्कुल था। अमाउंट कितना था? बारह हजार एक सौ, अरे था ना भाई। और जो आपका Compound Interest बना वो कितना बना बताइए, डिफरेंस कितना? इक्कीस सौ रुपए था या नहीं? और मैं आपसे कहूंगा भले आप कंपाउंड को छोड़ दो, इनका रेशियो भी निकालोगे तो डिफरेंस भाई प्रिंसिपल और अमाउंट, मूलधन और जो अमाउंट है उनका जो अंतर आएगा वही तो Compound Interest आएगा। जरा देखिए, लेकिन सीखने के लिए सब कर सकते हैं, कोई तकलीफ नहीं। इधर देखो, अगर मैं यहां बात करूं, क्योंकि मैं इसका रेशो रिजल्ट में निकालूंगा, उसको रिजल्ट निकाल के दूंगा इनसे, कैसे? जरा इधर देखिएगा, क्या मैं दो जीरो उठा सकता हूं? कितने साल? दो साल। अगर ये दो साल है तो इनका रूट कीजिएगा। क्या मैं एक स्टेप एक्स्ट्रा लिखता हूं ताकि एक स्टेप आपको नजर आए। सौ का रूट कीजिए, एक सौ इक्कीस का रूट कीजिए, रूट करो क्या आएगा, दस और क्या बताइए ग्यारह। ये मैंने राउंड में कर दिया। ये किसका रेशो है, दस किसका रेशो है, किसका है, प्रिंसिपल का। ग्यारह किसका रेशो है, अमाउंट का। तो compound interest तो वही निकलने वाला हमेशा, इसको रेशो में मत निकालो, इसको केवल डिफरेंस में निकाल लेते हैं हम लोग। तीसरा तीन साल, बात वही है, सारे लोग ध्यान देंगे। तीन साल की अगर मैं बात करूं तो मुझे बताइएगा दस हजार, क्या मूलधन दस हजार था? अरे दस हजार दस साल में भी दस हजार ही रहेगा, मूलधन तो वही है मेरे पास में। लेकिन यहां मैं बात करूं मिश्रधन, तो वो क्या था, तेरह हजार तीन सौ दस, तेरह हजार तीन सौ दस था कि नहीं था? अब क्या था, एक साल में कुछ नहीं करना मुझे, दो साल में मैं क्या करूंगा, स्क्वायर रूट करूंगा, तीन साल में क्या करूंगा, क्यूब रूट करूंगा, चार साल में क्या करूंगा, चार का मूल करूंगा, पांच साल में क्या करूंगा, पांच का मूल करूंगा। मेरी बात समझ पा रहे हैं? तो ये कॉन्सेप्ट है। ये कॉन्सेप्ट क्या सिखाता है? कॉन्सेप्ट सिखाता है कि मूलधन, मिश्रधन और, और क्या, compound interest, इन तीन में से अगर कोई भी दो चीज पता है, इन तीन में से कोई भी दो चीज पता है तो तीसरी आसानी से निकाली जा सकती है। और फिर इस पर कई सारी, कई सारी एप्लीकेशंस काम करेंगी। जरा देखो यहां अगर मैं कोशिश करूं, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि ये तीन साल है तो ये किसी ना किसी नंबर का क्यूब है, क्योंकि ये किसी ना किसी नंबर का क्यूब है तभी तो उसका क्यूब रूट निकलेगा, ये पक्की बात है। और चूंकि हमने पहले ही यह आंकड़ा लिया हुआ है जो राउंड फिगर में जानबूझकर, ये डेसिमल में हो सकता है, रुको थोड़ा सा, डेसिमल में मैं आपको बहुत अच्छा कराने वाला हूं, फ्रैक्शंस में बहुत ज्यादा अच्छा कराने वाला हूं, लेकिन समय लगेगा, समय थोड़ा सा चाहिए ही चाहिए, टॉपिक को थोड़ा इस तरह का है। तो मैं क्या कह रहा हूं, आप जरा जीरो काटिएगा और एक हजार और तेरह सौ इकतीस का क्या कीजिएगा, एक हजार और तेरह सौ इकतीस मैंने दोबारा लिख दिया, तेरह सौ इकतीस है सॉरी, इसका मुझे क्या चाहिए, क्यूब रूट चाहिए। क्या चाहिए, क्यूब रूट। तो इसका क्यूब रूट क्या होगा, दस, और इसका क्यूब रूट क्या होगा, ग्यारह। क्या रेशो आ रहा है मेरे पास, रेशो आ रहा है मेरे पास प्रिंसिपल और किसका बताइए, अमाउंट का। अरे मूलधन मेरा दस, मिश्रधन मेरा ग्यारह, तो एक रुपया क्या है, ब्याज है ना, एक रुपया ब्याज है, तो एक रुपया जो ब्याज है वो ब्याज किस पर मिलता है, मूलधन पर। तो ब्याज की दर क्या हुई, दस परसेंट। यहां पर क्या है, दस और ग्यारह, डिफरेंस कितना, एक, एक किस पर बताओ, दस रुपए पर, वही दस परसेंट। क्यों? अरे ब्याज तो हर बार दस परसेंट ही था ना, इस पूरे केस में, चाहे दो साल हो, तीन साल हो, पांच साल हो, कुछ ही हो, ब्याज की दर तो वही दस परसेंट थी। चौथा और अंतिम चार साल, यहां मैं चार ही साल लिए और आपके एग्जाम्स में मैंने तो देखा नहीं कभी, मेरे को इतने साल हो गए मैंने तो देखा नहीं उसने पांच साल दस साल पूछा हो। वैसे ज्यादातर निन्यानवे फीसदी क्वेश्चंस में दो साल और तीन साल के क्वेश्चंस आते हैं, दो साल और तीन साल, चार साल भी आ जाता है, और उससे ज्यादा आ जाए तो कर तो लोगे आप, लेकिन आता नहीं है। तो मैं आपको बता तो दूंगा, लेकिन ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत है नहीं। अगर मैं चार साल की बात करूं तो सब लोग ध्यान दीजिएगा, मूलधन तो वही दस हजार है, मूलधन तो वही दस हजार है, और यहां क्या किया, तेरह हजार तीन सौ दस में तेरह सौ इकतीस जोड़ा था तो चौदह हजार छह सौ इकतालीस आ रहा था, चौदह हजार छह सौ इकतालीस। और अगर ये चार साल है, अगर ये चार साल है तो पक्की बात है, क्या पक्की बात है कि इसका जो मूल है, चौथा मूल, वो निकलना चाहिए। और चौथा मूल निकलने के लिए हमें कुछ करना पड़ेगा। अगर मैं कोशिश करूं, ध्यान दीजिएगा, तो क्या कर सकते हैं, सब लोग ध्यान दीजिए, अटेंशन दीजिएगा। क्या ये दस की पावर चार है? यस। और ये भी ग्यारह की पावर चार है, बिल्कुल मिलेगी आपको। क्यों मिलेगी? क्योंकि ग्यारह का क्यूब तो ये है तेरह सौ इकतीस, और तेरह सौ इकतीस को अगर मैं ग्यारह से गुना करूंगा तो ये आएगा। तो अगर तेरह सौ इकतीस इसका क्यूब है किसका, ग्यारह का, तो ये क्या है इसका to the power four, eleven to the power four. तो ये पक्की बात है कि अगर मैं इसका चौथा मूल निकालूं, इसका और इसका, तो मेरे को रेशो क्या मिलने वाला है बताइए, वही मिलने वाला है दस और ग्यारह। तो पहली चीज मैंने आपको क्या बताने की कोशिश की, उल्टा भी हो सकता है। उल्टा कैसे हो सकता है? आपको दोनों काम करने पड़ सकते हैं। क्या आपको अगर प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशो मालूम है तो इनका स्क्वायर, इनका क्यूब, इनका to the power four five करके आप चार साल पांच साल आगे का मिश्रधन निकाल सकते हो। अभी मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूं, प्रैक्टिकल कराऊंगा सारी चीजें, बट ग्रेजुअली ये कर सकते हो। और दूसरा जो मैंने कहा अभी आपको वो भी कर सकते हो। हम क्या कर रहे हैं यहां पर, हम बात कर रहे हैं इतनी सी कि अगर आपको एक साल के अंदर रेशो क्या मिल रहा है दस और ग्यारह, अगर दो साल है तो जो मूलधन और जो अमाउंट है उसका रूट निकाल लीजिए, तीन साल है तो क्यूब रूट निकाल लीजिए, चार साल है तो क्या करेंगे आप, चौथा मूल निकाल लीजिए, और पांच है तो पांचवा इतनी ज्यादा जरूरत पड़ेगी नहीं। तो ये मेरा रिजल्ट नंबर वन था। रिजल्ट नंबर वन क्या दिया मैंने आपको कि एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल और आगे तक आ सकता है। रिजल्ट नंबर दो पर आइएगा। रिजल्ट नंबर दो, सारे लोग ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिए। अब यहां पर बच्चों ने कहा सर ये तो ठीक है कि भाई आपने क्या किया कि लगातार, लगातार मतलब कैसे कि दो साल, तीन साल, चार साल में ऐसा कुछ हो। एक ध्यान देना रिजल्ट पर, एक रिजल्ट मैं दे रहा हूं, हालांकि तीन रिजल्ट लगातार है, मैं पहले वर्बली बोल देता हूं फिर तीनों को लिखवा दूंगा। देखो मैं इसको देखकर बताता हूं, देखते हुए आप समझोगे ज्यादा अच्छा। ध्यान से सुनना मेरी बात को, अटेंशन के साथ सुनना। रिजल्ट नंबर दो, रिजल्ट नंबर दो है, दुनिया में कभी भी कोई भी कोई भी दो सालों का आपको सिंपल interest दिया जाए, लगातार दो सालों का, और लगातार दो साल नहीं हो तो वो बताता हूं अभी मेरे एक रिजल्ट में आ जाएगा पांचवें में। कोई भी दो लगातार सालों का सिंपल interest दिया जाए तो उससे आप ब्याज की दर निकाल सकते हैं। कैसे? देखो ये आपके सामने है, ये आपका compound interest है।
लगातार दो साल, पहला और दूसरा लगातार दो है, दूसरा तीसरा लगातार दो है, तीसरा चौथा लगातार दो है, लगातार दो ही तो है, तो लगातार दो उठाओ, तो लगातार दो में हजार और ग्यारह सौ, हजार और ग्यारह सौ में जरा मेरे को देखिए डिफरेंस कितना है, सौ रुपया। वो सौ रुपया इस एक हजार का कितना परसेंट है? अरे सौ रुपया एक हजार का दस परसेंट है, तो ब्याज की दर कितनी है? दस परसेंट। लगातार दो, आपको पता है, मैं भी जानता हूं कि ये बहुत छोटी बात है लेकिन बहुत जरूरी बात है, मैं नींव कमजोर नहीं रखना चाहता आप लोगों की। लगातार दो साल, दूसरा और तीसरा, जरा देखो ग्यारह सौ और बारह सौ दस, अंतर कितना है? दोनों का अंतर कितना है? ग्यारह सौ और बारह सौ दस का अंतर एक सौ दस, अंतर एक सौ दस, तो एक सौ दस ग्यारह सौ कितना परसेंट है? दस परसेंट है। अच्छा, इन दोनों का अंतर कितना है? एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस बारह सौ दस का कितना परसेंट है? कितना परसेंट है? दस परसेंट है। मैं आपसे यह कहना चाहता हूं रिजल्ट नंबर दो में, यदि दो लगातार वर्षों का compound interest दिया जाए तो रेट ऑफ interest आसानी से निकल जाती है, बहुत ही आसानी से निकल जाती है। जैसे देखो फॉर एग्जांपल, किसी ने कहा एटीन्थ, अट्ठारह सालों का नहीं बोल रहा, अठारहवें साल का बोल रहा हूं, एटीन्थ ईयर, एटीन्थ ईयर का जो सिंपल interest है वो है नौ हजार रुपए। एटीन्थ ईयर का सिंपल interest है नौ हजार रुपए, और नाइनटीन्थ ईयर का जो, सॉरी वेरी सॉरी, कंपाउंड है ये, सिंपल मत कर देना, सिंपल की कोई बात नहीं होगी आज, कंपाउंड। अगर नाइनटीन्थ ईयर का compound interest मान लीजिए कि नौ हजार दो सौ सत्तर रुपए है, तो उसको देखने मात्र से ब्याज का पता लगता है कि यहां तीन परसेंट ब्याज की दर है। ब्याज की दर तीन परसेंट है। क्यों तीन परसेंट है? ध्यान से समझिएगा। अट्ठारहवें साल के अंत में ब्याज कितना मिला? नौ हजार, और उन्नीसवें साल के अंत में कितना मिला? नौ हजार दो सौ सत्तर। दोनों का डिफरेंस कितना है? दो सौ सत्तर रुपए। तो दो सौ सत्तर रुपए नौ हजार का कितना प्रतिशत है? नौ हजार का एक प्रतिशत नब्बे, तो नौ तीन सत्ताईस, तीन प्रतिशत साफ साफ दिख रहा है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए, तभी तो मैंने आपको सबसे पहले कहानी यहां पर समझाई। देखो जरा बोर्ड पे अच्छे से आप खुद समझो, क्योंकि ये जो रिजल्ट है, ये डिफरेंस आपको मुझे, मैं कम से कम एक पूरा लंबा सेशन लूंगा केवल डिफरेंस का, एसआई और सीआई के डिफरेंस का कम से कम एक सेशन, दो भी हो सकते हैं, क्योंकि इस पर ढेरों सवाल आते हैं और बहुत ही बारीकियां हैं। और अभी भी मैं बता सकता हूं, लेकिन थोड़ा रुको, क्योंकि जो कर रहे हैं उससे पूरा करते हैं तरीके से। देखो एक बात बताइए, आपने, आप सब कुछ भूल जाओ, सिर्फ इस लाइन को देखो, compound interest वाले कॉलम को। आपको पहले साल कितना ब्याज मिला? हजार। किस पर मिला? किसी मूलधन पर मिला, किसी मूलधन पर मिला, वो दस हजार है मुझे पता है, लेकिन आप तो मानो कोई मूलधन था उसमें एक हजार ब्याज मिला। आपने क्या वो मूलधन निकाला?
क्या आपने वो मूलधन निकाला? नहीं तो अभी वहीं जमा है। तो अगले साल क्या होगा? अगले साल यह होगा कि वो जो मेरे को जिस मूलधन पे ब्याज मिलता था, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं वो मूलधन, क्योंकि मैं यहां पर, मैं यहां पर इस प्रश्न में, प्रश्न कहां, अगर मैं बात करूं यहां पर, इस प्रश्न में मैंने आपको मूलधन दिया ही नहीं, यहां पर मूलधन अवल पता ही नहीं, तो वहां पर भी मैंने कहा कुछ मान लिया हमने। आप तो मुझे इतना सा बता दीजिए कि जिस मूलधन पर पहले हजार ब्याज मिला था, जिस मूलधन पर पहले साल हजार ब्याज मिला था, ढंग से सुनो, दूसरे साल वो मूलधन तो वहीं पर है, ब्याज की दर भी वही है और वही एक साल का टाइम है। तो जब पहले हजार मिला था, इसकी टेबल बनाऊंगा पूरी अच्छी खासी नई टेबल बनाऊंगा interest के लिए, लेकिन वो interest के सेशन में हजार तो मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि जिस मूलधन को हमने जमा कराया था उस पर हजार मिला तो हजार तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन, लेकिन वो जो मूलधन था उस पर हजार तो मिल गया, लेकिन एक्स्ट्रा क्या जमा हो गया? एक्स्ट्रा हजार भी तो जमा हो गया भाई, पहले साल का ब्याज भी तो एक्स्ट्रा जमा हो गया, तो उस ब्याज पर भी तो ब्याज मिलेगा। तो हजार का दस परसेंट, क्योंकि ब्याज की दर तो वही है, अब वो ब्याज मूलधन बन गया तो सौ रुपए एक्स्ट्रा मिलेगा, तो कितना मिला? ग्यारह सौ। अब आपको मैं कहता हूं बहुत ज्यादा समझना इस बात में मजा आ जाएगा आपको, आपको जरूरत ही नहीं है बहुत सारे काम करने की, आपको केवल एक साल का कंपाउंड मिल जाए, अगले साल लगातार निकलता चला जाएगा, कई साल बाद का भी निकलेगा, सब बताऊंगा। देखो हजार में दस परसेंट जोड़ो ग्यारह सौ आया, ग्यारह सौ में दस परसेंट जोड़ो बारह सौ दस आया, बारह सौ दस में दस परसेंट जोड़ो एक सौ इक्कीस जोड़ो एक तेरह सौ इकतीस, अगला क्या आएगा एक सौ तैंतीस पॉइंट एक जोड़ दो, अगला क्या आएगा बिल्कुल आएगा। क्यों? क्योंकि हर साल क्या हो रहा है, हर साल पिछले साल जो ब्याज मिला उतना तो मिलना ही चाहिए भाई, और पिछले साल का ब्याज किस पर मिला पता नहीं किस पे मिला, किस पे मिला जो मैंने पैसा जमा कराया और अब तक जो ब्याज जमा हो गया सब पर मिला। तो जितना ब्याज पिछले साल मिला उतना तो मिलेगा ही मिलेगा, केवल फर्क क्या आ जाएगा, ये जो पिछले साल जमा हुआ वो एक्स्ट्रा ब्याज है उस पर भी ब्याज मिलेगा। तो जरा एक बार देखिएगा, एक जरूरी चीज ध्यान देना सारे बच्चे, ताकि आपको इसमें और क्लैरिटी आए। देखो ये कौन से साल का ब्याज है, अट्ठारहवें साल का compound interest है। तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं, इसका, इसके लिए मूलधन क्या था? इसके लिए मूलधन मैं ऐसा मान लेता हूं, इसके लिए मूलधन था कुछ एक्स, कोई एक्स रुपया हमने जमा कराया था, लेकिन ये नौ हजार रुपए ब्याज किस पर मिला होगा? क्या उस एक्स पे मिला होगा? ना जी ना, उस एक्स पर तो मिला ही होगा। साथ में ये जो अट्ठारहवां साल है ये तो, तो इससे पहले सत्रह साल भी तो गुजर गए, तो एक्स प्लस सत्रह सालों का compound interest ये जो है ना, इस पर ब्याज मिला है नौ हजार रुपया। Are you getting my point? अगर ये अट्ठारहवें साल का compound interest है, अगर ये अट्ठारहवें साल का compound interest है, तो इसका मतलब है कि इसका मूलधन क्या है? मूलधन मान लिया एक्स, तो साथ में इसमें सत्रह सालों का ब्याज जुड़ा हुआ है, फिर जो बना ये मूलधन है जिस पर ब्याज मिला नौ हजार। अब अगले साल उन्नीसवें साल क्या हो गया, इसका मूलधन क्या है? अरे ये तो है ही है जो ऊपर लिखा हुआ है, ये तो है ही है, ढंग से समझो, इसमें सिर्फ क्या जुड़ गया, ये 9000 ही तो जुड़ गया, बताइए, क्योंकि इससे पहले जो कुछ चल रहा था वो मूलधन था, उस पर यह ब्याज मिला। तो ये तो वर्ष का आरंभ में था, कब? 18वें साल के स्टार्ट में, और ये क्या मिला 18 साल के अंत में, तो ये और जुड़ गया। अब 19वें साल क्या होगा कि ये जो पैसा था इस पर तो ब्याज वही मिलेगा जो ये मिला, यानी 9000। ये 270 रुपए एक्स्ट्रा किस बात का, 270 रुपए एक्स्ट्रा किस बात का, ये 270 रुपए एक्स्ट्रा मिला इस 9000 की वजह से, क्योंकि 9000 तो मिला पुराने वाले की वजह से, इस ब्लॉक की वजह से, और 270 मिला इस 9000 की वजह से, और 9000 का 1% कितना होता है 90, और 1% 90, तो 270 कितना है 3%, तो ब्याज की दर कितनी है 3%। जैसे देखिए, किसी ने कहा चौवालीसवें फोर्टी फोर्थ ईयर में मान लीजिए किसी ने कहा कि 7000 रुपए compound interest है। कुछ बच्चों को लगता है 44 साल की कैलकुलेशन कैसे होगी, 44वां दिया है, 45वां लेते हैं अपन। क्या कभी ऐसा हो सकेगा कि 44 और 47 48 दे कर सकते हैं? हां कर सकते हैं, थोड़ा पेशेंस रखो, ग्रेजुअली। उससे पहले कहानी समझानी तो पड़ेगी ना, कॉन्सेप्ट तो सिखाऊं तब उस पर भी आऊंगा। सब कुछ हो सकता है जो एग्जाम में आता है। 44वें साल का क्या ये compound interest है, और 45वें साल का compound interest मान लेते हैं अपन 7105 रुपए compound interest है। तो आपसे पूछा ब्याज की दर क्या है, मैं कहूंगा 1.5%। देखते ही क्यों, दोनों का डिफरेंस कितना, 105 रुपए। 105 किस पर, 7000 पर। 7000 का 1% 70, 70 प्लस 35 105 होता है, तो कितना हो गया ये 1.5%। लेकिन अभी मेरी शर्त क्या है, मेरे रिजल्ट नंबर 2 की शर्त क्या है, दो लगातार साल होने चाहिए, लगातार साल होने चाहिए, तो हम बात कर सकते हैं। अब मेरा रिजल्ट नंबर 3 पर आइएगा। रिजल्ट नंबर 3, सारे बच्चे ध्यान देंगे, रिजल्ट नंबर 3 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कोई भी दो वर्षों का अमाउंट उपलब्ध हो, कोई भी दो वर्षों का अमाउंट उपलब्ध हो तो हम क्या कर सकते हैं, हम ब्याज की दर तुरंत निकाल सकते हैं। और ये नोट नंबर 3 से जो प्रश्न बनते हैं, ढेरों ढेरों प्रश्न एग्जाम्स में आते हैं। जैसे देखो, सारे समझना, नोट नंबर 3 क्या है, यदि कोई भी पहला और दूसरा नहीं, पहला और तीसरा चलेगा, पहला और चौथा चलेगा, दूसरा और सातवां चलेगा। बहुत इंटरेस्टिंग रूल है, शानदार रूल है, और एग्जाम में खूब बार एग्जाम में आता है। देखो, यदि कोई भी दो वर्षों का, कोई भी दो वर्षों का अमाउंट, अमाउंट का मतलब क्या है भाई, मिश्र धन पता हो तो R, rate of interest निकाली जा सकती है, निकाली जा सकती है। कैसे आपको बताता हूं, कई सारे केसेस। मुझे बताइए पहले साल का अमाउंट क्या था? क्या ग्यारह हजार नहीं था? जल्दी बोलो। दूसरे, वरना बार बार पीछे जाना पड़ेगा ना अपन को, क्योंकि टेबल तो वही काम में लेने वाले। दूसरे साल का क्या था? अरे ग्यारह सौ जोड़कर क्या निकाला? बारह हजार एक सौ। तीसरे साल क्या क्या था? बारह सौ दस जोड़ा तो क्या होगा? तेरह हजार, तेरह, बारह सौ दस जोड़ो तेरह हजार तीन सौ दस। और चौथे साल में क्या होगा? तेरह सौ इकतीस जोड़ो चौदह हजार छह सौ इकतालीस रुपए। ये था चार सालों का क्या बताइए क्या अमाउंट? ये चार सालों का अमाउंट था। मूलधन कितना था? दस हजार। लेकिन मैंने मूलधन चाहिए नहीं, मैंने क्या लिखा हुआ है? अमाउंट, मिश्रधन। अगर कोई भी, मैंने क्या कहा, पांच रिजल्ट दूंगा, पांचों बहुत इंपॉर्टेंट है, समय कम है कोई बात नहीं, दस मिनट और बने रहिए क्लास के अंदर, आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है। कोई भी दो सालों का अगर आपको अमाउंट पता हो तो दर निकाली जा सकती है। जैसे पहला केस, पहला केस, अच्छा केवल एक साल का लूंगा तो मजे वाली बात नहीं है, तो मैं क्या करता हूं कि कोई धन, मैं एक प्रश्न लिख देता हूं कि कोई धन, कोई प्रिंसिपल लिखते ज्यादा अच्छा रहेगा, धन का मतलब कुछ ना बोले तो वो प्रिंसिपल ही होता है। कोई धन एक वर्ष में, कोई धन एक वर्ष में कितना हो जाता है? ग्यारह हजार। अमाउंट अपन अभी एक बार डेटा ये यूज करेंगे, समय वैसे भी कम है अभी, ताकि इससे अपन बहुत अच्छे से, और वही धन तीन वर्षों में, तीन वर्षों में हो जाता है कितना, कितना हो रहा है? तेरह हजार तीन सौ दस रुपए अमाउंट। तो दर बताइए, अपन तो दर ही निकाल रहे हैं हर जगह पर, तो अपन कैसे करेंगे इसको, बहुत ध्यान से समझिए। आपको केवल सालों का अंतर चाहिए। एक साल का अमाउंट कितना है? ग्यारह हजार। तीन साल का अमाउंट कितना है? तेरह हजार तीन सौ दस। आप जरा देखिए, बहुत ध्यान से समझिएगा, जो बाद में है, जो बाद में उसको आप अमाउंट मान लीजिए, और जो पहले था वो बेस है, उसको अपन प्रिंसिपल मान लेते हैं। तो इसमें क्या रेशियो निकलेगा? आपको अमाउंट और प्रिंसिपल का रेशियो निकलेगा, बिल्कुल निकलेगा। कैसे निकलेगा? यह है तेरह हजार तीन सौ दस और वो कितना है बताइए? ग्यारह हजार। आप, मैं इसको फॉर्मूले से भी निकाल सकता हूं, बट जरूरत नहीं अपन को इस कॉन्सेप्ट, क्योंकि मैंने आपको कॉन्सेप्ट तो पहले ही सिखा दिया टेबल बना करके, तो उससे भी समझ में आता है। देखो एक साल और तीन साल का अंतर कितना है? एक साल और तीन साल का अंतर कितना है? दो। तो दो का मतलब क्या है? मुझे इसका रूट चाहिए। अगर ये एक साल और चार साल होगा तो अंतर कितना होगा? तीन। तो मुझे क्यूब रूट चाहिए। और आप मैसेज मेरा समझ पा रहे हैं, ये बहुत जबरदस्त काम करेगा हर जगह पर। अब देखो, अगर मैं यहां बात करूं तो सारे लोग समझने की कोशिश कीजिएगा। यहां मैं जीरो उड़ा सकता हूं, और अगर ग्यारह से काटूं, क्योंकि ये तो किसी का क्यूब रूट है नहीं, तो ग्यारह का मतलब ये दो एक, और ग्यारह का मतलब ये सौ। तो यहां साफ नजर आता है, ये, ये रूट है ना, तो एक सौ इक्कीस और सौ क्या निकलेगा बताओ? ग्यारह और क्या बताइए? दस।
अभी मैंने क्या कहा आपको, ये 11 किसका रेशो है? अमाउंट का रेशो माना जाएगा, और ये किसका माना जाएगा? प्रिंसिपल का। और ये है तो दोनों अमाउंट, लेकिन आप ऊपर रखिए नया वाला यानी कि बड़ा वाला 3 साल वाला, नीचे रखिए पुराना। तो जो पुराना था वो प्रिंसिपल का रेशो देगा और जो नया था वो अमाउंट का रेशो देगा। और क्या आया? 13,310 और 11,000 का रेशो निकल कर आया 11/10। इसका मैंने रूट निकाला है, तो ये जो रेशो निकल कर आया अमाउंट और प्रिंसिपल का है। आप बताइए मूलधन तो मेरा 10 रुपए था, मेरे को मिला 11 रुपया, और हमेशा जो डिफरेंस है वही ब्याज की दर होगी। अब साल की बात खत्म हो गई क्योंकि मैंने रूट कर दिया यहां पर, तो मैं ब्याज की दर क्या बात करूं बताइए? 10%, 1 रुपया ब्याज है किस पर? 10 पर, तो 10% है। मैंने जानबूझकर एक पहले ही सवाल बना लिया ताकि उत्तर आपको पहले से पता हो, ताकि आप उत्तर निकलता हुआ देखते हैं तो आप में क्लैरिटी आती है। जैसे देखिए, अगर मैं यहां पर कहूं, ये जो मैंने आपको कहा 1 साल और 3 साल, मैं इसको कर लेता हूं 1 साल। एक वर्ष में जो अमाउंट है, ध्यान देंगे सब लोग, एक वर्ष में अमाउंट कितना था? 11,000। एक साल में अमाउंट कितना है? 11,000। और 14,641 ले लेते हैं अपन, 14,641 कितने सालों में बताओ? 4 सालों में अमाउंट ये है। तो आप मैसेज समझ चुके होंगे बहुत अच्छे से। क्या करेंगे आप? अमाउंट और प्रिंसिपल का रेशियो निकालेंगे। कैसे निकालेंगे? बिल्कुल ये रहा 14,641 और नीचे कितना है? 11,000। आप बहुत अच्छे से समझ सकते हैं दोनों का डिफरेंस कितना है, 1 और 4 का 3। तो आपको इसका क्या चाहिए? क्यूब रूट चाहिए। और यहां आप समझने की कोशिश कीजिए कि ये दोनों 11,000 तो किसी का क्यूब होता ही नहीं है ना स्क्वायर होता है, तो ये काटना पड़ेगा और काटने के लिए 11 के अलावा कोई चॉइस नहीं है। तो अपन कोशिश करते हैं, क्योंकि वरना तो क्वेश्चन ही गलत हो जाएगा ना, और क्वेश्चन तो हमने पहले ही कर लिया, हम तो उसी को क्रॉस टैली कर रहे हैं। 11 से काटे जरा देखिए, 1 3 3 1, 1131, और 11 से काटू तो ये 1000 है। आप जानते हैं अच्छे से 1131 11 का क्यूब है, तो 1331 का क्यूब रूट क्या आएगा? 11, और 1000 का क्यूब रूट क्या आएगा? 10। किसके रेशो निकाले? अमाउंट और प्रिंसिपल के रेशो क्या है? 11 और 10। तो आपकी ब्याज की दर क्या निकल कर आएगी बताइए? 1/10 यानी कि 10%। एक और केस करेंगे, इसका जरूरी है। आपने 1 साल और क्या निकाला? 3 साल। 1 साल और क्या निकाला? 4 साल। अब क्या 2 और 4 भी आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है, कोई तकलीफ नहीं है। अगर मैं कहूं 2 वर्ष, 2 वर्ष में जो अमाउंट था, 2 वर्ष में अमाउंट क्या था? 12,100। भाई एक वर्ष में ही था, 1100 जुड़ा हुआ था। और 4 वर्ष, 4 वर्ष में अमाउंट क्या था भाई? 14,641, यही तो था। तो आप क्या इससे ब्याज की दर निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। सेम तरीका, ये रहा अमाउंट, ये रहा प्रिंसिपल। क्या करना है? ये कितने साल है? 2 साल। ये कितने? 4। 2 और 4 का अंतर बोलो, 2। तो इसका फॉर्मूला क्या बनेगा? इसका आप क्या कीजिए, रूट निकालिए। 1 और 4 का अंतर कितना है? 3, तो क्यूब रूट निकालिए। आप मेरा मैसेज अच्छे से समझ पा रहे होंगे। अब आप इसको देखो, 14,641 और नीचे क्या करूं मैं, 12,100 की बात करूं। अगर इसको हम काटने की कोशिश करें तो ये तो पक्की बात है। आ, ये मैंने क्या लिखा, हाँ रूट निकालना है केवल। अगर मैं 11 से काटने की कोशिश करूं तो जरा ध्यान दीजिएगा, 11 से अगर हम काटें तो 1331 आता है और ये आता है 1100। अगर मैं और, क्योंकि तो मुझे रूट निकालना है तो रूट तो होता नहीं, तो मुझे और काटना पड़ेगा, तो 11 से काटे तो ये 121 हो गया और ये कितना हो गया 100, क्योंकि भाई ये तो रूट निकालना है ना, तो रूट निकालना है तो रूट आना तो चाहिए। तो आपको 121 और 100 का क्या चाहिए बताओ, रूट चाहिए ना, तो क्या आएगा 11 और क्या बताओ 10, तो 11 आपका क्या है अमाउंट है, 10 क्या आपका प्रिंसिपल है, और आपकी रेट ऑफ interest कितनी आ गई 1/10, यानी कि क्या बताइए 10%। क्या मेरी बात आप समझ पा रहे हैं? ये मेरा नियम नंबर 3 था। नियम नंबर कौन सा था? 3। चौथा रूल, रूल नंबर 4 पर आइएगा। ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं भी त्योहार के दिन क्लास ले रहा हूं। एक जरूरी बात, बहुत ज्यादा जरूरी बात, आप जरा सा मेरा फेवर कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। देखिए दिवाली का समय है, बहुत इंपॉर्टेंट टाइम है, मेरी बहुत इच्छा होती अगर ये लाइव क्लास हो पाती तो आपसे मेरी मुलाकात होती, अपन थोड़ी देर बातचीत करते और मैं आपसे फीडबैक ले पाता। क्योंकि आज मैं अगर बात करूं तो रीजनिंग और maths दोनों में 50-50 सेशंस हो चुके हैं। सेशन नंबर पे मत जाइए, क्योंकि कई बार एक नंबर से 2-3 सेशन में पॉइंट लगा लगा। आप प्लेलिस्ट में देखिएगा 100 सेशन से ऊपर कल कंप्लीट हो चुके थे, 100 प्लस सेशंस हो चुके थे। और मेरी बहुत इच्छा है मेरे स्टूडेंट से मिलने की, जो मेरे परिवार का हिस्सा है। आप मेरा एक छोटा सा फेवर कीजिएगा इस दिवाली, दिवाली के त्योहार पर, आप सभी एक छोटा सा 30 सेकंड्स का, 30 सेकंड्स का एक वीडियो बनाइएगा मेरे कहने से, और उस वीडियो को उसमें आप बताइए आपका नाम क्या है, आप कहां से बिलोंग करते हैं, और जेन्युइनली सचमुच आपको इन क्लासों से कैसे फायदा मिला है, नहीं मिला है, कितना मजा आया, कुछ सुधार की गुंजाइश है तो वो भी बताना। बिल्कुल जब घर की बात है। और आपको क्या करना है, एक नंबर मैं आपको बता रहा हूं, 9829064131, ये Devotion Institute का ऑफिशियल कॉन्टैक्ट नंबर है। और इसका जो व्हाट्सएप, ये व्हाट्सएप नंबर है, तो आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना, एक 30 सेकंड का, ज्यादा लंबा नहीं बनाएंगे, एक 30 सेकंड का एक छोटा सा वीडियो क्लिप बना करके और आप इस नंबर पे भेजिएगा, है ना। आप जरूर से आज भेजिए, कल भेजिए, परसों तक भेजिए, 2-3 दिनों में भेजिए दिवाली पर, ताकि मेरा तो खून बढ़ सके ना, मैं देख सकूं कि जो बच्चों को मैं पढ़ा रहा हूं, जिनको मजा आ रहा है, इतने कमेंट्स में देख रहा हूं, उनको जेन्युइनली कैसा लग रहा है, है कि नहीं। तो आप इतना सा छोटा सा मेरा फेवर करेंगे कि आपको ये नंबर मैंने बताया 9829064131, अट्ठानवे दो सौ नब्बे चौसठ एक सौ इकतीस, ये Devotion का ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर है। इस पे आप एक वीडियो बनाकर 30 सेकंड का मुझे व्हाट्सएप मैसेज करेंगे, है कि नहीं। और मेरी शुभकामनाएं तो हमेशा रहती है। और एक छोटी सी निवेदन और है, सेशन चल रहा है, अपन 5 मिनट और बात करते हैं, क्योंकि अपन ने 5 रूल्स की बात की थी और 2 रूल आखिरी छोटे-छोटे से रूल हैं, उनको पढ़ लेते हैं। हालांकि मैंने 15 क्वेश्चन भी ले रखे हैं आज के लिए, वो मैं आज नहीं कराता, चलो वो अपन कल कर लेंगे, लेकिन रूल तो आज कंप्लीट करेंगे। जरा देखिए, अब अपन आते हैं रूल नंबर 4 पर।
रूल नंबर चार की अगर मैं बात करूं तो रूल नंबर चार पर ध्यान दीजिएगा सभी लोग। यहां मैं बात करूंगा अगर यदि यदि कोई भी, अगले पेज पर ले लेते अपन ताकि अपन को पूरा पेज मिल पाए। रूल नंबर चार क्या है? यदि कोई भी कोई भी दो लगातार वर्षों का अमाउंट यानी मिश्रधन पता हो तो रेट ब्याज की दर निकाली जा सकती है, निकाली जा सकती है। कोई भी दो सालों का, कोई भी दो सालों का आपको अमाउंट पता हो। इधर देखो, बहुत छोटा सा रूल है, पहले साल और दूसरे साल का जरा अमाउंट देखिए, अमाउंट पे देखिए तरफ अपन चले तो उसी टेबल पे आ जाते हैं भले से जो ओरिजिनल थी। यहां मैं बात करूं तो देखो अमाउंट, तो मैं क्या कहना चाहता हूं, जो मैंने रूल नंबर वन बताया वही रूल नंबर चार है, लेकिन रूल नंबर वन में क्या कहा था, कोई भी दो लगातार, और लगातार नहीं हो तो अभी किया था अपन अमाउंट, पहला और चौथा अमाउंट नहीं निकालेगा बताओ, दूसरा चौथा नहीं निकालेगा, वो तो निकल जाएगा, बट उसमें जरा सा दिमाग लगाना पड़ता है, रूट करना पड़ता है, क्यूब रूट करना पड़ता है, बट दो अगर लगातार है तो कुछ नहीं करना पड़ता, सीधी ब्याज की दर आती है। और आपके एग्जाम्स में ढेरों बार सवाल आए हैं। देखो कोई भी दो लगातार सालों का अमाउंट देखिए, ग्यारह हजार और बारह हजार एक सौ, तो ग्यारह हजार और बारह हजार एक सौ क्या डिफरेंस है, ग्यारह सौ, तो ग्यारह सौ ग्यारह हजार पे कितना परसेंट है, दस परसेंट, दोनों का डिफरेंस कितना है। अब मैं पहले बात कर रहा डिफरेंस किसकी, compound interest की, इस बार बात करूं अमाउंट की। कोई भी दो सालों का अमाउंट ले लीजिएगा, आपको ब्याज की दर निकल जाएगी। जैसे किसी ने कहा अस्सीवें साल, eighteenth year, eightieth, eightieth year का अमाउंट, compound interest की बातचीत हो रही है, एटीएथ ईयर का अमाउंट जो है वो मान लेते हैं अपन एक लाख दस हजार है, एक लाख दस हजार है, और एटी फर्स्ट अगर लगातार नहीं हो तो, अरे अभी सिखाए ना आपको, पिछला रूल यही तो था, लगातार नहीं हो तो कर सकते हैं ना अपन, डिफरेंस निकालकर उसका रूट निकालो, क्यूब रूट निकालो, जो भी करो। और मान लीजिए यहां पर मैं बात करूं एक लाख दस हजार के साथ में एक लाख तेरह हजार तीन सौ, सरल ले लेते हैं अपन, सेशन का टाइम हो रहा है, तो डिफरेंस कितना है अगर मैं बात करूं तो तेरह हजार तीन सौ, भाई एक दस तेरह हजार तीन सौ, तो तेरह हजार एक लाख तेरह हजार, सॉरी तीन हजार तीन सौ, वेरी सॉरी, तीन हजार तीन सौ का डिफरेंस है। तो एक परसेंट कितना होता है ग्यारह सौ, ग्यारह तीन तैंतीस, तो ब्याज की दर क्या होगी बताइए, तीन परसेंट। ब्याज की दर क्या होनी चाहिए, तीन प्रतिशत होनी चाहिए। रूल नंबर पांच, रूल नंबर पांच ध्यान दीजिएगा सब लोग। एक हम एल्जेब्रा जब पढ़ेंगे तो एक रूल की बात करेंगे, पास्कल ट्रायंगल रूल। तो वो रूल अगर हमें पता है तो फिर हम ये सारी कहानी को बहुत कम टाइम में कर सकते हैं। वो रूल कैसे काम करता है जरा ध्यान दीजिएगा। ये सेशन का आज आखिरी रूल है। दो सालों के लिए रूल काम करता है टू वन, तीन सालों के लिए कैसे काम करता है थ्री थ्री वन, चार सालों के लिए कैसे काम करता है? फोर सिक्स फोर वन। पांच सालों के लिए five ten ten five one. लिखा क्यों नहीं, बना के लिखता हूं आपके सामने। पास्कल मैं सिखा दूंगा आपको अभी भी। देखो दो साल में दो टर्म आएंगी, तीन साल में तीन आएंगी, चार में चार, पांच साल में पांच। और ये बेहतरीन और शानदार रूल है और तुक्के में ऊपर से कुछ नहीं टपका, सब कॉन्सेप्चुअल है, हर चीज के पीछे कॉन्सेप्ट है। देखो दो साल में दो एक, कितने साल है? दो, दो से शुरू करो, तीन साल में तीन से शुरू, चार साल में चार से शुरू, पांच साल में पांच से शुरू। स्टार्ट हमेशा उतने से होगा जितने साल हैं, अंत हमेशा एक से होगा और एक टर्म बढ़ेगी। कैसे बढ़ेगी देखो, दो के बाद तीन तो आना ही था, दो में एक जोड़ो तीन, अंत तो एक से करना ही था। चार साल में चार से चार से स्टार्ट होगा, तीन में तीन जोड़ो जल्दी छह, आगे जाओ तीन में एक जोड़ो क्या होगा चार, अंत तो एक से करना ही था। क्या किया, दो तीन चार पांच, तीन के बाद दो और एक को जोड़ के तीन आया, अगला दोनों जोड़ के अगला आएगा, फिर अंत एक से करना है, अंत हमेशा एक से होगा। अगली बार क्या हुआ चार, तीन में तीन जोड़ो छह, तीन में एक जोड़ो चार, अंत तो एक से करना है। चार के बाद पांच, चार में छह जोड़ो दस, छह में चार जोड़ो दस, चार में एक जोड़ो पांच, और अंत तो एक से करना ही है। ये क्या काम आएगी चीज, मैं अभी आपको दिखाता हूं, बस आज का आखिरी काम करवा रहा हूं। ये वही प्रश्न, सेम प्रश्न जो हमने ऑलरेडी लिया हुआ है, मूलधन वही दस हजार, ब्याज की दर वही दस परसेंट, और मैं आपको ब्याज निकाल के दिखाता हूं इस टर्म से कैसे कैसे हो सकता है। तो अपन यही लिख लेते हैं, दो साल, अगर दो साल के लिए बात करूं तो क्या क्या सूत्र है, दो एक, ढंग से सुनिएगा। सवाल क्या है, सवाल वही बना हुआ है, प्रिंसिपल, बस पांच मिनट की क्लास और है, प्रिंसिपल दस हजार, रेट ऑफ interest क्या टेन परसेंट, टाइम कितना, दो तीन चार सारे ले रहा हूं, दो तीन चार पांच, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मैं आपको बता रहा हूं। बोर्ड पे देखो ढंग से, कॉन्सेप्ट सीखो, जल्दीबाजी में मत रहो, काम मेरे को भी बहुत सारे हैं लेकिन ये काम अभी सबसे इंपॉर्टेंट है। देखो सिर्फ आपको क्या चाहिए, मूलधन और उसका एक साल का ब्याज, बाकी मुझे इस फॉर्मूले से, मेरे को इस क्वेश्चन से कुछ नहीं चाहिए। मूलधन कितना है दस हजार, इसका पहले साल का ब्याज बताओ दस परसेंट एक हजार, काम खत्म, डिलीट करो उसको बाहर, अब बस बहुत है। मेरे को चाहिए दस हजार का दस परसेंट एक हजार, बिल्कुल मैं करूंगा। ये कितनी टर्म लिखी हुई है, दो टर्म, ये फ्रीक्वेंसी है, क्या आया था एक हजार, तो एक हजार का दो गुना कीजिएगा, एक हजार का दो गुना कितना होता है दो हजार, बिल्कुल दो हजार होता है, पक्की बात है। अब मुझे क्या चाहिए, क्वेश्चन तो चाहिए नहीं। ये जो आपने एक हजार निकाला था, कैसे निकाला था ये, ब्याज पर ब्याज पर ब्याज, समय का अभाव है, अगले वाले सेशन में मैं आपको और डिटेल में बता दूंगा इसके बारे में, बट अभी जब मैंने लिख दिया तो पूरा तो करता हूं और आप भी सुन लीजिएगा। दस हजार का दस परसेंट कितना, एक हजार। अब दस हजार तो यूं ही रहेगा, अगली बार ब्याज किस पर मिलेगा, इस एक हजार पर। और अपन एक फॉर्मेट, एक फॉर्मूला भी बना लेंगे। मैंने कहा ना इन पांच के अलावा, इन पांच के अलावा एक टर्म और है बहुत बड़ी, वो क्या है, जब डिफरेंस की बात आएंगे सिर्फ सिंपल और कंपाउंड के डिफरेंस की, तो मैं आपको शानदार ट्रिक दूंगा, वो मैंने अभी नहीं ली क्योंकि मैं जानबूझ के डिफरेंस की कोई बात ही नहीं करना चाहता आपसे। अब देखो, अभी अब देखो इस एक हजार, एक हजार का दस परसेंट बताइए, एक हजार का दस परसेंट सौ, सौ का एक गुना कितना होगा सौ, दोनों को जोड़ दीजिए क्या होगा इक्कीस सौ रुपए। यही आपका ब्याज होगा कंपाउंड दो सालों का। कैसे हुआ, दो मिनट धीरज रखो, अभी तीन चार पांच छह फटाफट कराऊंगा सारे, उससे यह भी क्लियर होगा। मुझे केवल चाहिए दस हजार का दस परसेंट, दस हजार का दस परसेंट एक हजार, एक हजार की फ्रीक्वेंसी कितनी है दो, ये रहा ना रूल देखो इधर से, दो, एक हजार का दो गुना दो हजार। अब अगली बार क्या चाहिए, फ्रीक्वेंसी तो वन है, बट एक हजार का दस परसेंट, एक हजार का दस परसेंट सौ, सौ का एक गुना सौ, तो इक्कीस सौ हो गया। जरा देखिए मेरे साल, सब बच्चे ध्यान देंगे, तीन साल का काम करते हैं, तीन साल इधर चार साल इधर, तीन साल में टेबल बोलो जल्दी, three three one, three three one, दस हजार, दस हजार का दस परसेंट जल्दी बोलो, दस हजार का दस परसेंट कितना था एक हजार, फ्रीक्वेंसी कितनी है तीन, कितना होगा ये तीन हजार। बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन कर लेंगे हम इससे। अब इस एक हजार, बस यही चाहिए, इस पे ब्याज पे ब्याज पे ब्याज, एक हजार का दस परसेंट सौ, सौ का कितना होगा तीन गुना, सौ का तीन गुना कितना होता है तीन सौ। अब अगली बार क्या चाहिए ये सौ, सौ का दस परसेंट कितना है दस, ये एक इधर लिख देता हूं, अच्छा ये तो चार साल लिख रखा दस, कोई बात नहीं अगले पेज पर लिख लेंगे अपन, इसको एक रख लो। दस का क्या बताओ एक गुना, दस का एक गुना कितना होगा दस, इन सबको जोड़ दो तीन हजार तीन सौ और दस कितना हो गया तैंतीस सौ दस रुपए। आप देख लीजिए तीन साल में क्या ब्याज कंपाउंड ये नहीं था, क्या किया कुछ नहीं, थ्री थ्री वन, सबसे पहले दस हजार का दस परसेंट एक हजार, अब मुझे वो नहीं चाहिए, एक हजार का तीन गुना तीन हजार, फिर एक हजार का दस परसेंट कितना सौ, सौ का तीन गुना कितना तीन सौ, फिर सौ का दस परसेंट कितना दस, और दस का एक गुना कितना दस, इनको जोड़ दिया। अगर यहां पर चार साल होता तो फॉर्मूला क्या था फोर सिक्स फोर वन, जगह कमी है नहीं, ढंग से लिखते हैं अपन को क्या दिक्कत है। सबसे पहले क्या निकाला था दस हजार का दस परसेंट एक हजार, एक हजार का चार गुना कितना चार हजार, और आप एग्जाम में इतना लिखोगे थोड़ी, आप तो उसको जोड़ते चले जाओगे। कैसे वो कराऊंगा क्वेश्चंस, अभी तो कॉन्सेप्ट ही सिखा रहा हूं। देखो अब एक हजार का दस परसेंट कितना है सौ, सौ का छह गुना कितना होता है छह सौ, अब सौ का दस परसेंट कितना है दस, दस का चार गुना कितना होगा चालीस, अब दस का दस परसेंट कितना होगा एक, एक का एक गुना कितना होगा एक, इन सबको जोड़ दो जो नीचे हैं, तो छियालीस इकतालीस हो गया क्या, यही आंसर है छियालीस इकतालीस रुपए। तभी तो चौदह हजार छह सौ इकतालीस आ रहा था, आ रहा था कि नहीं आ रहा था चार साल में। आखिरी आज का काम, पांच साल भी करेंगे। अच्छा क्वेश्चन आ गया क्या हमारे पास, कोई बात नहीं, स्पेस खत्म हो रही है, अपन क्वेश्चन ये कल करेंगे, लेकिन ये पांच साल के लिए मैं स्पेस काम में ले रहा हूं ये वाली। देखो पांच साल, पांच सालों का अगर मैं लूं तो क्या लूं, ये क्वेश्चन कल करेंगे, इसको छोड़ दो, पांच साल के लिए space. Five ten ten five one, five ten ten ten, sorry इसके आगे स्पेस खाली होगी, क्वेश्चन के लिए भी तो स्पेस बना रखी है। फाइव टेन टेन फाइव वन, तो देखो एक हजार का पांच गुना एक हजार का पांच गुना कितना होगा? पांच हजार। एक हजार का दस, एक हजार का दस परसेंट सौ, सौ का दस गुना कितना होगा? एक हजार। बहुत जल्दी हो जाता है तो मैं आपको सिखा रहा हूं, इसलिए सौ का दस परसेंट कितना? दस, दस का दस गुना कितना होगा? सौ, दस का दस परसेंट कितना होगा? एक, एक का पांच गुना कितना होगा? पांच, और एक का दस percent point one, point one का एक गुना कितना होगा? पॉइंट वन। तो इन सबको जोड़ दो तो ये छह हजार एक सौ पांच रुपए दस पैसे हो गए। ये तो बहुत आसान डेटा था, जब बहुत टेढ़ा मेढ़ा डेटा आएगा ना, बहुत टिपिकल सा। देखो मैंने कुछ क्वेश्चंस बना रखे हैं आपके लिए। रेट है fourteen two by seven, rate है हमारी fourteen two by seven, eleven one by nine, कुछ अलग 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 चीजें जो हम बात करेंगे लेटर ऑन। अभी इस क्वेश्चंस तो अपन आज नहीं ले सकते, कल बात करेंगे। और आज के लिए इतना ही। मेरी, मेरी आपको हमेशा दिवाली की और हर चीज की शुभकामनाएं। एक काम मैंने आपको दिया है आज मेरा पर्सनल, ताकि मेरे अभी तो मोटिवेशन बढ़े। मैंने क्या काम आपको दिया? मैंने आपको एक व्हाट्सएप नंबर दिया है, उस पर आप 30 सेकंड का अपना एक वीडियो बनाएंगे जिसमें आप बताएंगे आपका नाम क्या है, आप कहां से हैं और आपको ये क्लासेस कैसी लग रही है, कितना मजा आ रहा है। आप सोचो मैं भी दिन रात मेहनत कर रहा हूं, हम सब लोग पूरी तैयारी कर रहे हैं, तो आपका रेस्पॉन्स हमें दिवाली पर मिलना चाहिए, है कि नहीं? वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी आपको फिर से असीम शुभकामनाएं। Thank you very much.